हरो, असलोम जेस भी अई कराल को श्राइork forward आई हम बना रहे हैं एक को उसकी तिक्स बिता रदर वहां रिख सांवद में गया recognize है और आज हम बना रहे हैं आज हम बना रहे हैं política जिञंगर बर्कर आप अपने घर और इतना जबर्दस क्रम ऐगा उसका तो देखते रहें तो चलो आप बनाते हैं जले से जी सबसे पहले मैंने चीकन को बोल्लेस कर लिया था ठीक है ना इसके ये है लेग का एरिया ठीक है ये लेग था इसको मैंने बोल्लेस किया और इसको इस तरीके से ना कट लगा दिये ठीक है और ये है थाय इसको भी कट लगा दिये ठीक है ना इसका बनता है जिंगर क्रिस्पी जिंगर जो होता है ना बेसिकली वह ये यह दाब हम इसकी करेंगे मेरिनेशन ठीक है और इसको कम से कम 30 के लिए हम रख देंगे तो यह है गार्लिक पॉर्डर तो तो टेस्ट पैप्रिका वाइट पैपर ब्लैक पैपर वाटर दो टेबल स्पून ठीक है तो चलाब है मैरिनेट हो गया है अब इसको हम तक्रीबन 30 मिनट के लिए रेस्ट देंगे और इसके बाद हम कोटिंग करेंगे पॉर्टिंग करने के बाद हम फ्राइ करेंगे चला तो अब करते हैं कोटिंग अब अब फ्राइब फ्राइब ज्यादा रखेंगे क्योंकि उसको जब चिकन हम इसमें डालेंगे तो उसको रब करने में थोड़ी आसानी होगे गर्लिक पेप्रिका ब्लैक पेपर और वाइट पेपर अब इसको अच्छे से मिक्स कर लें तो तकरीपर मैंने ना एक घंटे के इसको रैस दिया था मैडिनेशन को ठीक है यह हमने ड्रै मिक्सर बना लिया था और यह है चिल्ड वाटर थंडा पानी पहले हम इसकी कोट करेंगे ठीक है कोट करेंगे इसमें डिप करेंगे डिप करने के बाद दुबार है इसमें करेंगे और इससे ना फिंगर टीप से ना इसको सॉफ्ट सॉफ्ट हाथों से ना इसको रब करेंगे ठीक है ताकि इसके क्रम्स बनेंगे ठीक है और ठंडा पानी से ना क्रिस्प बहुत अच्छा आता है तो चलें करते हैं बिसमिल् कि ऐसे करते हैं आपने ना कि सॉफ्ट हातों से बिल्कुल इसको जड़ें चीक है और फिर इसके पार आप ठंडे पारी में पांच सेकंड के लिए इसको छोड़ दें पांच से दस सेकंड के लिए ना तो चला है हम दुबारा से कोट करें वैसे ही जैसे हम कर रहे थे हम यह देखें अभी फ्लेश राइट और हुई विए ना उसकी वजास से आपको नजर नहीं आ रहा है हैं तो बहुत जबर्दस क्राम आया ठीक है इसको आप साइड पर रखें इसी त्रीके से हमने यह वाला भी कर लिए यह देखां ठीक है तो अब हमें करना है ओईल करां अगर तो आपके पास हर्मामेटर है तो आप उससे चेक कर सकते हैं और को उसी ओईल के इसी तेमपरेचर के उपर आप करेंगे ना और इसको तक्रीबान आप करेंगे आठ से दस मिनट ना फ्राइए तो एकल रेट एक कोको चाय का अंदर तक और बहुत अच्छा रहेगा इलिए बना ओईल गरम हो गया तो अब इसके अंदर हम डालते हैं इसमें अच्छा क्रिस्प आए ठीक है इसको मैं आपको काट के भी तिखांगा यह हम बनाते हैं सॉस यह है ब्लेन मायोनीस इसमें हम डालेंगे होट सॉस या स्राचा सॉस ब्लैक पेपर अलिकी सी ब्लैक पेपर अब हम यह लेते हैं हमारा जिंग कर यह ठीक है जयाँ झाल झाल